हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ सैमसंग के दो बहुत ही ज़्यादा अच्छे मोबाइल्स। एक है सैमसंग Galaxy A20, दूसरा है सैमसंग Galaxy M30। इन दोनों मोबाइल्स में सिर्फ ढाई हज़ार रुपये का फ़र्क है। A20 आपको मिलता है साढ़े बारह हज़ार में, M30 आपको मिलता है पंद्रह हज़ार में। तो इस वीडियो में मैं करूंगा इन दोनों मोबाइल्स का कंपैरिजन और आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं और आपकी ज़रूरत के हिसाब से सबसे बढ़िया कौन सा रहेगा। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं साढ़े बारह हज़ार में A20 के साथ आपको क्या-क्या मिलता है। तो जैसे आप इसको अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले ये मिनी बॉक्स मिल जाता है जिसमें रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल और इसके बाद आपको रखा हुआ मिल जाता है मोबाइल। इसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, इससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको और क्या-क्या मिलता है। कवर इसके साथ आपको नहीं मिलता है। बाकी एयरफोन्स आपको मिल जाते हैं नॉर्मल क्वालिटी के अंदर, ये चीज़ अच्छी है, एयरफोन्स इस मोबाइल के साथ आपको मिलते हैं। इसके बाद आपको रखी हुई मिल जाती है एक डेटा केबल वाइट कलर के अंदर। डेटा केबल की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है और इसकी लेंथ आपको नॉर्मल मिल जाती है। बाकी अच्छी चीज़ यह है टाइप सी केबल इस मोबाइल के साथ आपको मिलती है। इसके बाद आपको रखा हुआ मिल जाता है बॉक्स के अंदर एक चार्जर, काफ़ी बड़ा सा चार्जर इस मोबाइल के साथ आपको मिलता है, बहुत बढ़िया क्वालिटी के अंदर। स्पेसिफिकेशंस आप पढ़ सकते हैं। और अच्छी चीज़ यह है इस मोबाइल के साथ आपको फास्ट चार्जर मिल जाता है। ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है और एक फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ ही आपको मिल जाता है, तो ये चीज़ अच्छी है इस मोबाइल में। ये सारा सामान आपको मिलता है साढ़े बारह हज़ार में Galaxy A20 के साथ। इसके अलावा ये सिम इजेक्टर टूल भी लगा हुआ मिल जाता है बॉक्स के अंदर। चलिए देखते हैं अगर आप ढाई हज़ार रुपये और ज़्यादा खर्च करते हैं तो पंद्रह हज़ार में M30 के साथ आपको क्या-क्या मिलता है। तो जैसे आप इसको अनबॉक्स करते हैं, इसमें भी सबसे पहले ये मिनी बॉक्स ही मिलता है जिसमें अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। कवर इस मोबाइल के साथ भी आपको नहीं मिलता है। इसके बाद आपको रखा हुआ मिल जाता है मोबाइल एक रैपर के अंदर। इसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, इससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको और क्या-क्या मिलता है। तो इस मोबाइल के साथ आपको एयरफोन्स नहीं मिलते, तो ये मुझे कमी लगी इस मोबाइल के अंदर। रेट ढाई हज़ार रुपये ज़्यादा होने के बाद भी आपको एयरफोन्स इस मोबाइल के साथ नहीं मिलते। बाकी एक टाइप सी केबल मिल जाती है वैसी ही जो आपको A20 के साथ मिलती है। इसके बाद आपको रखा हुआ मिल जाता है एक चार्जर, उसी क्वालिटी में आपको चार्जर मिल जाता है, एक फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ भी, तो ये चीज़ तो अच्छी है। लेकिन रेट के हिसाब से देखा जाए तो सामान आपको दोनों ही मोबाइल्स में एक जैसा मिलता है और A20 में ज़्यादा ही बढ़िया मिलता है क्योंकि उसके अंदर आपको एयरफोन्स भी मिल जाते हैं। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो साढ़े बारह हज़ार में A20 के साथ ही आपको ज़्यादा अच्छा सामान मिलता है, रेट भी कम है और सामान भी ज़्यादा मिल जाता है। चलिए अब बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ मोबाइल के डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिल जाता है बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी लुक। आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन इनके बैक पैनल पे कैसी लग रही है। Galaxy M30 के अंदर आपको पीछे की तरफ बैक पैनल पे दो कलर देखने को मिल जाते हैं, जो इस मोबाइल की खासियत है। बाकी दूसरी तरफ Galaxy A20 के अंदर आपको मिल जाता है बैक पैनल बिल्कुल शीशे की तरीके से, तो इस मोबाइल का डिज़ाइन भी बहुत बढ़िया लग रहा है। बात करें कैमरे के बारे में तो पीछे A20 में आपको दो कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला कैमरा है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा कैमरा है पाँच मेगापिक्सल का। इसके अंदर आपको फ्रंट कैमरा मिलता है आठ मेगापिक्सल का। वहीं दूसरी तरफ M30 में आपको पीछे तीन कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला कैमरा है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा है पाँच मेगापिक्सल का और तीसरा है पाँच मेगापिक्सल का। इसके अंदर आपको फ्रंट कैमरा मिलता है सोलह मेगापिक्सल का। तो ज़्यादा बढ़िया कैमरा आपको मिल जाता है M30 में इन दोनों मोबाइल्स में।
चलिए कर लेते हैं इन दोनों मोबाइल्स को स्टार्ट। मैं आपको दिखा देता हूँ यूज़र इंटरफेस में कितना फ़र्क है, कौन सा मोबाइल चलाने में ज़्यादा बढ़िया लगता है। बाकी बात करें डिस्प्ले के बारे में तो इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ मिलता है 6.4 इंचेस का। साइज़ के मामले में तो इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया साइज़ में डिस्प्ले मिल जाती है, दोनों डिस्प्ले बराबर हैं। बाकी जो क्वालिटी है डिस्प्ले की वो भी आपको दोनों ही मोबाइल्स में बढ़िया मिल जाती है। सुपर एमोलेड डिस्प्ले आपको इन दोनों मोबाइल्स में मिलती है, लेकिन रेट में फ़र्क होने की वजह से आपको और ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी में डिस्प्ले मिल जाती है Galaxy M30 के अंदर। बाकी यूज़र इंटरफेस आपको इन दोनों मोबाइल्स में कुछ इस तरीके से मिलता है। आप ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे ऐसे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। तो चलाने में तो ये दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी बढ़िया लगते हैं। करीब से मैं आपको इन दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं कलर्स दोनों की डिस्प्ले के अंदर आपको बढ़िया मिलते हैं, लेकिन ज़्यादा बढ़िया कलर्स आपको मिलते हैं सैमसंग Galaxy M30 में। नॉच के अंदर भी आपको हल्का सा फ़र्क देखने को मिल जाता है। बाकी एजिस बेजल्स आपको दोनों ही डिस्प्ले के अंदर काफ़ी कम मिलते हैं। इसके अलावा साढ़े बारह हज़ार में सैमसंग Galaxy A20 में आपको मिलती है तीन जी बी की रैम और बत्तीस जी बी की इंटरनल स्टोरेज, और M30 में पंद्रह हज़ार में आपको मिलती है चार जी बी की रैम और चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। तो इन दोनों मोबाइल्स की सबसे बड़ी खूबी है इनकी डिस्प्ले। इस तरफ से आप लेफ्ट साइड से इन दोनों मोबाइल्स को देखेंगे तो आपको सिम की ट्रे मिलती है, और एक अच्छी चीज़ यह है इन दोनों ही मोबाइल्स में आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीन चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स के डिज़ाइन आपको सेम मिल जाते हैं। तो चारों साइड से इन दोनों मोबाइल्स का डिज़ाइन बिल्कुल एक जैसा मिल जाता है। चलिए चलते हैं सेटिंग्स में, मैं आपको दिखा देता हूँ इन दोनों मोबाइल्स में आपको कितनी इंटरनल स्टोरेज फ्री मिलती है। तो तकरीबन बाईस जी बी के आसपास आपको फ्री मिलती है A20 में, और पचास जी बी के आसपास आपको फ्री मिलती है Galaxy M30 के अंदर। पच्चीस जी बी का फ़र्क है, आपको ज़्यादा मिलती है M30 में। बाकी एंड्रॉयड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन एंड्रॉयड पाई आपको मिलता है A20 में, और M30 के अंदर आपको मिलता है एंड्रॉयड का ओरियो वर्जन ओरियो 8.1। तो ये चीज़ ज़्यादा बढ़िया है, A20 के अंदर आपको बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है। रिसेंट एप्लीकेशन की विंडोज़ भी ज़्यादा बढ़िया लग रही है A20 में M30 से। बात करें बैटरी के बारे में तो चार हज़ार एम एच की बैटरी आपको मिलती है A20 में, और पाँच हज़ार एम एच की बैटरी आपको मिलती है M30 के अंदर। बैटरी के अंदर ये दोनों ही मोबाइल्स आपको काफ़ी बढ़िया मिलते हैं, लेकिन ज़्यादा बढ़िया आपको मिल जाता है M30। इसके अलावा बात करें प्रोसेसर के बारे में तो एक्सिनोस का seven eight eight five processor A twenty के अंदर आपको मिलता है, और M30 में मिलता है आपको एक्सिनोस का seven nine zero four processor. तो अगर इन दोनों मोबाइल्स के रेट के हिसाब से देखा जाए तो इतने बढ़िया भी आपको प्रोसेसर इन दोनों में नहीं मिलते। मुझे ये कमी लगी इन दोनों मोबाइल्स में, प्रोसेसर जो है इतने अच्छे नहीं मिलते जितना आपको दूसरी कंपनी में इसी प्राइस के अंदर मिल जाते हैं। लेकिन आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं तो इन दोनों मोबाइल्स में आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आने वाली। देखिए हर मोबाइल के अंदर कुछ ना कुछ खूबियाँ भी होती हैं और कुछ ना कुछ कमियाँ भी होती हैं, तो ये सारी खूबियाँ और कमियाँ आपको इन दोनों में मिलती हैं। चलिए बात कर लेते हैं अब सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। देखिए रेट के अंदर सिर्फ ढाई हज़ार रुपये का फ़र्क है इन दोनों मोबाइल्स में। बाकी डिज़ाइन के अंदर आपको फ़र्क देखने को मिल जाता है, किस मोबाइल का डिज़ाइन आपको ज़्यादा अच्छा लगता है सबसे पहले तो ये मैटर करता है आपको A20 का डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लग रहा है या M30 का।
A20 के डिज़ाइन पे आप देख सकते हैं बैक पैनल पे इस पे निशान जो है काफ़ी ज़्यादा जल्दी आ रहे हैं, तो इस वजह से मुझे M30 का डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा। बाकी अगर आपकी मेन ज़रूरत है बैटरी की, तो बैटरी आपको ज़्यादा बढ़िया मिलती है M30 के अंदर। इसके अलावा कैमरा भी आपको ज़्यादा अच्छा इसी मोबाइल में मिलता है। प्रोसेसर इन दोनों मोबाइल्स में आपको नॉर्मल ही मिलते हैं, लेकिन अगर आपका बहुत ज़्यादा हैवी यूज़ नहीं है तो आप इन दोनों में से कोई सा भी खरीद सकते हैं, आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके बाद अगर आपकी मेन ज़रूरत है डिस्प्ले की, तो डिस्प्ले इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको बहुत बढ़िया मिलती है और सबसे बड़ी खूबी इन दोनों मोबाइल्स की इनकी डिस्प्ले ही है। और ज़्यादा बढ़िया आपको डिस्प्ले मिलती है M30 के अंदर। तो ज़्यादातर चीज़ों में तो ये दोनों मोबाइल्स बिल्कुल एक जैसे हैं और ज़्यादा बढ़िया आपको M30 ही मिलता है। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो सिर्फ ढाई हज़ार का फ़र्क है, लेकिन M30 के अंदर आपको इंटरनल स्टोरेज भी ज़्यादा मिल जाती है, रैम भी ज़्यादा मिल जाती है। तो जो खूबी आपको A20 के अंदर मिलती है वही खूबी आपको M30 के अंदर भी मिल जाती है, लेकिन और ज़्यादा बढ़िया। तो हर एक चीज़ के हिसाब से देखा जाए तो मैं आपसे कहूँगा अगर आप साढ़े बारह हज़ार रुपये में A20 लेने की सोच रहे हैं, आपको पसंद है सैमसंग का ही मोबाइल, तो मैं आपसे कहूँगा आप M30 ले लीजिएगा, क्योंकि इसके अंदर आपको और ज़्यादा बढ़िया Features मिल जाते हैं A20 से, सिर्फ ढाई हज़ार का फ़र्क है। तो मुझे इन दोनों मोबाइल्स में M30 ज़्यादा पसंद आया। अब आप मुझे बताइएगा आपको कौन सा पसंद आया, ये चीज़ आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लिएगा, उसके साथ बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।